Hello everyone, welcome to the channel FailureToSuccess. So आज मैं RRB PO 2021 के score card से शेयर करूंगी, जिसमें प्री, मेंस और फाइनल का स्कोर कार्ड है। और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं प्रीलिम्स के स्कोर कार्ड के साथ में। सो, ये मेरा नाम है Nishi Verma, roll number, registration number. First of August 2021 को मेरा एग्ज़ाम था। कैटेगरी ओबीसी है, मैं यूपी से हूँ और अप्लाई भी मैंने यूपी से किया है। सो, रीजनिंग की बात करें तो मेरे अटेम्प्ट्स थे 40 और मेरा स्कोर जो यहाँ पे आया है 37.50 है। इसका मतलब है दो क्वेश्चंस गलत हुए हैं यहाँ पे। क्वांट में मेरे अटेम्प्ट्स थे 13, स्कोर 21.75 रहा है। इसका मतलब है यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन में 8.75 मार्क्स बढ़े हैं। सो, क्या हुआ था कि रीजनिंग में आ, मैंने ज़्यादा टाइम स्पेंड कर दिया था, तो क्वांट के लिए मेरे पास सिर्फ 10 मिनट्स लेफ्ट थे, उसमें मैंने 13 क्वेश्चंस बनाए थे। सो ओवरऑल जो मेरा स्कोर रहा है वो 59.25 रहा है और कट ऑफ रही है 54.50 और मेरे जो अटेम्प्ट्स थे ओवरऑल वो थे 53। सो, ये रहा प्रीलिम्स का स्कोर कार्ड। और उसके बाद मेंस का स्कोर कार्ड देखते हैं। सो मेंस का एग्ज़ाम था twenty fifth of September 2021। So reasoning की अगर बात करें तो रीजनिंग में मेरे अटेम्प्ट्स 25 थे, स्कोर 20.75 आया है यहाँ पे। और कंप्यूटर नॉलेज की अगर बात करें तो इसमें मैंने 24 अटेम्प्ट्स किए थे, स्कोर 20.25 रहा। उसके बाद जनरल अवेयरनेस में 14 अटेम्प्ट्स थे मेरे और इसमें स्कोर 12.75। इंग्लिश में मैंने 28 अटेम्प्ट्स किए थे, काफ़ी क्वेश्चंस गलत हुए हैं यहाँ पे और मेरा स्कोर 17 रहा है। उसके बाद कम क्वांट की बात करें तो 9 ही मैंने अटेम्प्ट्स किया था, 9 यहाँ पे स्कोर है। तो टोटल वेटेड स्कोर निकालने के लिए इन सबको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और रीजनिंग को 1.25 से मल्टीप्लाई करना है, कंप्यूटर को 0.5 से, जनरल अवेयरनेस तो 1 से और इंग्लिश को 1 से, क्वांट को 1.25 से। तो टोटल जब हम कैलकुलेट करते हैं तो 77.06 आता है और कट ऑफ 75.38 रही थी। तो मेरा जो स्कोर है वो कट ऑफ से सिर्फ 1.68 नंबर ही ज़्यादा है। तो बहुत ज़्यादा स्कोर, मतलब एटलीस्ट 10 नंबर तो अबव होने चाहिए थे, बट मेरे स्कोर से 1.68 एक्स्ट्रा था कट ऑफ से। सो अब देखते हैं final score card. So final जो मेरा बना था वो 43.22 आउट ऑफ 100 इतना रहा और कट ऑफ थी 47.72। तो मेरे कट ऑफ से 4.5 मार्क्स लेस हैं, तो मेरा क्लियर नहीं हुआ था। और इसके अलावा अभी मेरा एग्ज़ाम जो है इस बार वो है ट्वेंटीथ ऑफ अगस्त को, सेकेंड शिफ्ट है मेरी, और उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं अच्छे से और मेंस भी साथ में पढ़ रहे हैं क्योंकि प्री तो क्लियर हो जाएगा फिर मेंस नहीं होता, ये भी प्रॉब्लम है। सो, मैं अपना 2020 का भी स्कोर कार्ड शेयर करूँगी। उसमें मेरे मेंस में मेंस मेरा उसमें क्लियर नहीं हुआ था, प्री हो गया था, मेंस नहीं हुआ था।
सो, ये रहा मेरा score card और जो लोग भी जुड़ना चाहते हैं FailureTosuccess में वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ऐसे ही मेहनत करते रहना है जब तक नहीं होता है, क्योंकि एक नंबर दो नंबर से या पॉइंट से अगर फेल हो रहा है इसका मतलब है कि हो जाएगा, बट समटाइम्स लक भी काम नहीं करता है, वो चीज़ भी होती है। सो, जिसका भी एग्ज़ाम है RRB PO का, उनको ऑल द वेरी बेस्ट और बहुत अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा, mocktest दीजिए और बाकी तो एग्ज़ाम कैसा आएगा वो सब चीज़ तो पता चलेगा वहाँ एग्ज़ाम देने के बाद। सो, आप भी अपना स्कोर शेयर करिएगा। RRB clerk का एग्ज़ाम हुआ है, मैंने अपना स्कोर शेयर किया, आप चाहें तो देख सकते हैं uh, मेरे अटेम्प्ट्स कितने रहे थे। So thank you very much and all the very best for upcoming exams and take care all of you. Bye bye.